आप सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का चैनल astrologer में। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं बवासीर के लिए कौन से ग्रह जिम्मेदार हैं, बवासीर के मुख्य कारण क्या हो सकते हैं, इसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं और जानेंगे कुछ घरेलू उपाय। पाइल्स की समस्या बहुत ही दर्दनाक समस्या होती है, इसे हम बवासीर भी कहते हैं, कुछ लोग इसे मस्सा भी कहते हैं। इसके बारे में बहुत ही दिलचस्प बात यह है कि हर व्यक्ति को गुदा में पाइल्स तो होता है, लेकिन समस्या तब शुरू होती है जब उनमें दबाव और कट के कारण सूजन आ जाती है। आइए जानते हैं पाइल्स की समस्या उत्पन्न क्यों होती है। इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि यदि कोई शौच करते समय बहुत अधिक दबाव का प्रयोग करता है तो ऐसा व्यक्ति पाइल्स से ग्रस्त हो सकता है। पाचन की समस्या बवासीर होने का एक प्रमुख कारण रहा है। वैभवपूर्ण जीवन शैली भी कई बार बवासीर को जन्म देती है। फास्ट फूड पर ज़्यादा निर्भरता भी बवासीर का एक बड़ा कारण हो सकता है। नियमित कब्ज के कारण भी बवासीर हो सकता है। भोजन में फाइबर की कमी होने से भी बवासीर की बीमारी जातक को हो सकती है। कठोर मल भी बवासीर का एक बड़ा कारण है। रोजाना भरपूर पानी नहीं पीने से भी पाइल्स से व्यक्ति ग्रस्त हो सकता है। अब एक महत्वपूर्ण प्रश्न यह है कि क्या खान पान में बदलाव से बवासीर में सुधार हो सकता है? तो यहाँ आपको कहना चाहेंगे कि स्वस्थ आहार लेना और ताज़ा आहार लेना बहुत ही अच्छा माना जाता है, लेकिन अगर बवासीर की समस्या शुरू हो गई है तो प्रारंभिक अवस्था में अच्छे आहार के साथ उचित दवा लेना भी आवश्यक है। इसलिए डॉक्टर, नेचुरोपैथी कंसल्टेंट और ज्योतिषीय मार्गदर्शन भी आप ले सकते हैं, जिससे आपको शीघ्र और स्थायी लाभ मिल जाए। आइए जानते हैं बवासीर के लक्षण क्या हो सकते हैं। अगर किसी को शौच करते समय गुदा में दर्द होता है तो यह bawasir के कारण हो सकता है। अगर मल के साथ खून आ रहा हो तो यह भी बवासीर का लक्षण है। सूजन के साथ नियमित रूप से गुदा द्वार में अगर खुजली होती है तो यह भी बवासीर का संकेत है। कुछ लोगों को ऐसा लग सकता है कि शौच के दौरान मांसपेशियों का एक हिस्सा गुदा से बाहर आ गया है, ये भी पाइल्स की समस्या का ही संकेत है।
आइए जानते हैं अगर आपने बवासीर का ट्रीटमेंट ले लिया हो तो फिर से वो ना हो उसके लिए क्या कर सकते हैं। तो फाइबर युक्त आहार लें और पाचन तंत्र को मजबूत बनाए रखने के लिए समय समय पर कुछ हर्बल दवाओं अर्थात आयुर्वेदिक दवाइयों का उपयोग आप करते रहें, किसी वैकल्पिक चिकित्सक से सलाह लेके। साथ ही नियमित रूप से व्यायाम करें और अपने दिमाग और शरीर को फिट रखें। साथ ही कुछ देर गर्म पानी में बैठकर कटी स्नान अवश्य करें, इससे आपको लाभ मिलेगा और वो लाभ बना रहेगा। एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि क्या पाइल्स के मरीजों के लिए सिटिंग जॉब खतरनाक है? बैठने की नौकरी में समस्या तब आती है जब व्यक्ति समय समय पर ब्रेक नहीं ले रहा हो। नौकरी के समय के बीच में समय समय पर हल्के व्यायाम करना अच्छा होता है। यह आपको तरोताजा भी रखेगा और साथ ही आपको बेहतर काम करने के लिए ऊर्जा भी देगा। किसी भी समस्या से बचने के लिए किसी भी हालत में शौच को कभी भी रोकना नहीं चाहिए। क्या सर्जरी से बचा जा सकता है? यदि स्थिति गंभीर नहीं है तो सर्जरी की कोई आवश्यकता नहीं होती। होम्योपैथी और आयुर्वेदिक उपचार का उपयोग करके और आहार में बदलाव करके इस समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है, लेकिन गंभीर मामलों में सर्जरी जरूरी होती है, परंतु ये स्थायी समाधान नहीं होता। यदि कोई व्यक्ति पाइल्स का इलाज ना करवाए तो क्या होगा? हर मामले में उपचार आवश्यक होता है। यदि कोई समस्या को कम आंकता है तो संभव है कि नियमित रक्तस्राव के कारण व्यक्ति को एनीमिया की समस्या से जूझना पड़े। यकृत और अन्य अंगों को भी नुकसान पहुंच सकता है, जिससे गंभीर समस्या उत्पन्न हो सकती है। इसीलिए किसी भी जटिलता से बचने के लिए प्रारंभिक अवस्था में ही उपचार शुरू कर देना चाहिए। आइए अब जानते हैं किसी की जन्म कुंडली को देख के पाइल्स या संबंधित समस्याओं के बारे में कैसे जाना जा सकता है। सबसे पहले कुंडली के तीन भावों यानी छठे, सातवें और आठवें भावों की जांच करना जरूरी है। यदि ये घर अस्त व्यस्त हों तो पाइल्स या बवासीर या संबंधित बीमारियां जातक को परेशान कर सकती हैं।
मान लीजिए कि अशुभ मंगल 7वें, 8वें या छठे घर में बैठे हों तो इससे संभावना बढ़ जाती है। यदि इन भावों में राहु और मंगल की युति हो जाए तो भी जातक को जीवन में बवासीर की समस्या होने की आशंकाएं प्रबल हो जाती हैं, इसलिए एहतियात बरतना जरूरी होता है। यदि जन्म कुंडली में छठा, सातवां और अष्टम भाव अशुभ प्रभाव उत्पन्न कर रहे हों तो जातक पाचन संबंधित समस्याओं से पीड़ित होता है और इसकी संभावना भी बढ़ जाती है कि वो भविष्य में बवासीर से ग्रस्त हो। आइए अब जान लेते हैं पाइल्स के उपचार क्या हैं। तो पाइल्स का इलाज ज्योतिष, आयुर्वेद दवाओं, होम्योपैथिक दवाओं, प्राकृतिक चिकित्सा, एलोपैथी कई तरीकों से किया जा सकता है। लेकिन अगर मामला गंभीर है तो ऐसे में सर्जरी की जरूरत भी पड़ सकती है। लेकिन सर्जरी के बाद आपको नेचुरोपैथी, होम्योपैथी और कुछ ज्योतिषीय उपायों को भी करते रहना चाहिए, जिससे आपको जीवन भर लाभ मिलता रहेगा। तो आइए देखते हैं बवासीर के इलाज के लिए कुछ ज्योतिष, आयुर्वेद और योग के महत्वपूर्ण तरीके। कटी स्नान नियमित रूप से करें। इसके लिए एक टब लें और उसमें गर्म पानी भरें, उसमें थोड़ा सा प्राकृतिक नमक डालें और फिर उसमें कम से कम 15 मिनट तक बैठें। कोशिश करें कि गुदा द्वार से पानी को आप अंदर खींचें और फिर निकालें। इस प्रक्रिया को नियमित रूप से करें, आपको अच्छा बदलाव देखने को मिलेगा। इसके बाद कोई भी मलहम जैसे कि पाइलेक्स या पाइलोन या फिर हिडेंसा आदि का उपयोग आप करें, जो कि विशेष रूप से बवासीर के लिए बनाए गए हैं। इसे आपने गुदा द्वार में डालें, इससे आपको जलन से तुरंत राहत मिल जाएगी। प्रतिदिन शिवलिंग का अभिषेक करें और ओम शांति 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 ही मंत्र का जप करें। आप ज्योतिष की सलाह से मोती भी धारण कर सकते हैं अगर कुंडली में उसकी आवश्यकता दिख रही हो। अपने आहार में फाइबर को शामिल करें और आलू, चावल, तेल, मसालेदार भोजन से बचें। जितना हो सके गर्म पानी पिएं और अपने हर कोर को चबा चबा कर ही खाएं। ज्योतिष कारणों को जानने के लिए अपनी कुंडली अवश्य दिखवाएं और किसी भी बीमारी से छुटकारा पाने के लिए सही ज्योतिष उपाय आप प्राप्त कर सकते हैं अनुभवी ज्योतिष से। कभी कभी बवासीर के लिए जिम्मेदार ग्रहों के अशुभ प्रभाव को दूर करने के लिए ग्रह शांति पूजा की भी आवश्यकता पड़ती है, तो वो भी समय समय पर आप करवा सकते हैं। तो इस प्रकार हमने देखा कि पाइल्स के क्या कारण हो सकते हैं, क्या उपाय हम कर सकते हैं स्वस्थ रहने के लिए।
इसकी पूरी डिटेल्स अगर आप पढ़ना चाहते हैं विस्तार से तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा सकते हैं। अगर आप भी किसी गंभीर बीमारी से ग्रस्त हैं तो आप ज्योतिष सलाह के लिए संपर्क कर सकते हैं। आपकी कुंडली को देख के आपको प्रॉपर गाइडेंस दिया जाएगा। अगर इस चैनल में आप नए हों तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाले ज्योतिषी वीडियो तुरंत प्राप्त हो सकें। वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक भी ज़रूर कर दीजिए, शेयर भी कर सकते हैं ज़रूरतमंद लोगों तक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।